namaskar sathiyon, मैं rajendra mandloi आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आज का हमारा वीडियो है class 10th English MP board chapter number 16 the red rice granary. ठीक है दोस्तों, लाल चावल का खाद्य भंडार, उसको आ, ये इसका टाइटल है। और वीडियो की शुरुआत करें हम, इससे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि हमारे चैनल के माध्यम से class 10th की english के 15 चैप्टर हमने कंप्लीट करके प्लेलिस्ट में डाल दिए हैं और class 10th की वर्कबुक को भी हमने लगभग 10 से 15 चैप्टर उसके भी कंप्लीट करके प्लेलिस्ट में डाल दिए हैं। ग्रामर, नोट मेकिंग एवं समरी, सारी चीज़ें आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलेगी। तो चैनल को आप subscribe करें, साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास इन वीडियोज़ को शेयर करें। चैप्टर की शुरुआत करें उससे पहले आप अपनी बुक में आप लास्ट में आपको मिलेगा, देखो पेज नंबर, आप आ जाइए पेज नंबर 131 पर आपको लिखा हुआ है अबाउट द लेसन, मतलब लेसन के बारे में। तो हम पहले इसको पढ़ते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि लेसन की जो थीम है वो क्या है। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं। On the basis of practical experiences the writer express the view about donations. जो राइटर है, जो लेखक है, उसके स्वयं के अनुभव के आधार पर वह डोनेशन से संबंधित उसके जो अनुभव हैं उसको इस पार्ट में एक्सप्रेस कर रहा है। In the given article we find how good quality rice is donated willingly and sincerely to the needy people and the inferior one is used in home. इस पार्ट में बताया गया है कि जो लेखक है उसके पास दो प्रकार के चावल रहते हैं, एक रेड रहते हैं और एक वाइट चावल रहते हैं। ठीक है, जो रेड है, चावल हैं उनकी क्वालिटी थोड़ी लो है, निम्न क्वालिटी के हैं, और जो वाइट चावल हैं वो उनकी जो है वो उच्च क्वालिटी के हैं, मतलब सुपीरियर हैं, और रेड जो है वो इन्फीरियर चावल हैं। तो यहाँ पर लेखक कहता है इन द गिवन आर्टिकल, मतलब जो ये पार्ट है, इस ये लेसन है, इस लेवन में लेसन में we find how good quality rice is donated willingly, मतलब जो डोनेशन के रूप में, दान के रूप में वो अच्छी क्वालिटी के चावल जो हैं अपनी इच्छा से वह दान करते हैं ज़रूरतमंद लोगों को, और जो इन्फीरियर हैं, मतलब जो थोड़ी जिनकी क्वालिटी थोड़ी लो है, उनको वो घर में खाने के लिए यूज़ करते हैं। जनरली ऐसा होता है कि जब दान में दिया, दिया जाता है तो लोग क्या करते हैं कि जो इन्फीरियर है, मतलब निम्न क्वालिटी की चीज़ है, वो दान में देते हैं और अच्छी क्वालिटी की चीज़ जो है वो घर में रखते हैं। लेकिन इस पार्ट में ऐसा बताया गया है कि जो अच्छी क्वालिटी वाले चावल हैं वो तो वो दान में देते हैं और निम्न क्वालिटी के इन्फीरियर चावल जो हैं वो घर में रखते हैं। Donations should always be made after consulting the wife and fulfil Fulfilling the family needs. मतलब जब डोनेशन दी जाए तो अपने जो लाइफ पार्टनर हैं, वाइफ हैं, हस्बैंड हैं, उनसे सलाह मशवरा करके और घर की ज़रूरतों के अनुसार करना चाहिए। The things donated should always be useful of a good qualities. और डोनेशन मतलब डोनेट करना या दान देना वह एक अच्छा गुण कहा जाता है। If you do not follow this then the donations become meaningless. और यदि इसमें जो बताए गए, जो जो इसमें विचार बताए गए, जो बातें बताई गई हैं, यदि हम उनको फॉलो नहीं करते हैं तो जो डोनेशन है हमारा वो मीनिंगलेस हो जाता है, मतलब वो अर्थरहित हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ग्लोजरी में कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, है ना, जिनके अर्थ हम देख लेते हैं ताकि हमें समझने में आसानी रहेगी। जैसे हेवोक, तो हेवोक का अर्थ होता है situation in which there is a lot of damage, मतलब एक ऐसी स्थिति जहाँ पर बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका है, घाटा या फिर यूँ कह सकते हैं कि क्षय, क्षति हो चुकी है, डिस्ट्रक्शन विनाश हो चुका है, डिसऑर्डर हो चुका है, उसको, उस स्थिति को हेवोक बोलते हैं। एफ्लुएंट का अर्थ होता है having a lot of money and good standard of living, मतलब बहुत ज़्यादा किसी व्यक्ति के पास पैसा होना और जीवन जीने का उच्च तरीका होना, हाई प्रोफाइल जिसको बोलते हैं। वेसल मतलब होता है container used for holding liquid such as bowl, cup, मतलब एक ऐसा पात्र जिसमें कि हम द्रव्य पदार्थ को रखें, जैसे पानी, दूध, उसको वेसल बोलते हैं। जैसे बॉल हो सकता है मतलब कटोरी, कप हो सकता है। ब्रिमिंग, तो ब्रिमिंग का अर्थ होता है to be full of something, to fill something, किसी चीज़ को पूरा भर देना। ओके, ग्रेनरी ये हमारे पार्ट में दिया गया है, तो ग्रेनरी का अर्थ होता है, ग्रेनरी का अर्थ होता है a building where grain is stored, एक ऐसा इमारत या ऐसा कमरा, ऐसी जगह जहाँ पर कि हम हमारे अनाज को स्टोर करके रखते हैं। A store room for grain मतलब अनाज भंडारण या भंडार। आर्म्स, A L M S, इसका अर्थ होता है money, clothes and food that are given to the poor people, मतलब जो दान हम देते हैं उसको आर्म्स बोलते हैं। उसमें आप पैसा दे सकते हैं, कपड़े दे सकते हैं, खाने की सामान दे सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को आप ज़रूर देखिएगा, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं। Every year our country has to face natural disasters in some forms. प्रत्येक वर्ष हमारा देश नेचुरल डिजास्टर्स मतलब प्राकृतिक आपदाओं का सामना करता है। It may be an earthquake in Gujarat, यह गुजरात में भूकंप हो सकता है। फ्लड्स इन उड़ीसा, उड़ीसा में जो बाढ़ आई थी वो हो सकता है। और ड्रॉट इन कर्नाटक, या कर्नाटक में जो सूखा पड़ा था वो हो सकता है। इन ए पुअर कंट्री, गरीब देशों में दीज कैलेमिटीज़ क्रिएट हैवोक, और गरीब देशों में इस प्रकार की जो आपदाएं आती हैं वह जो है हैवोक जैसी सिचुएशन पैदा करती है।
नेक्स्ट पैराग्राफ है, in the course of my work, in the course of my work, मेरा जो काम है उसकी मैं बात करूँ। I have found that after such calamities मैं many people like to donate money, materials to relief funds. जब इस प्रकार की स्थिति आती है कि जैसे बाढ़ आती है, भूकंप आता है, तो मैंने ये देखा है कि लोग उसमें डोनेट करते हैं, डोनेशन देते हैं, दान देते हैं, जैसे पैसा देते हैं और बहुत से चीज़ें, अन्य चीज़ें देते हैं दान के रूप में। We assume that most donations come from rich people. और मैंने यह भी जाना है कि ये जो डोनेशंस आती है वह अधिकांशतः जो धनी व्यक्ति हैं, रिच पीपल हैं, उनसे आती है। But that is not true, परंतु ये सत्य नहीं है। ऑन द कॉन्ट्रेरी, कॉन्ट्रेरी का अर्थ होता है इसके विपरीत। People from the middle class and lower middle class help more, मतलब जो मिडिल क्लास के मध्यम वर्ग के लोग हैं और जो निम्न वर्ग के लोग हैं वह ज़्यादा मदद करते हैं। कैसे मदद करते हैं? Rarely do rich people participate wholeheartedly. Rarely मतलब मुश्किल से ही, कम ही लोग ऐसे होते हैं जो कि पूरे मन से होल हार्टेडली ऐसे कामों में पार्टिसिपेट करते हैं। ए फ्यू ईयर्स बैक, कुछ वर्ष पहले, I was invited to a reputed company in Bangalore to deliver a lecture on corporate social responsibility. कुछ वर्ष पहले मुझे बेंगलोर की एक कंपनी में लेक्चर रिप्रेजेंट करने के लिए मुझे बुलाया गया, है ना। Giving a speech is easy, मैंने आसानी से वहाँ पर भाषण दिया। But I was not sure how many people in the audience would really understand the speech and change themselves. परंतु मैं ये श्योर नहीं थी, है ना, या नहीं था, अभी आपको पता चल जाएगा कि राइटर जो है मेल है फीमेल है। परंतु मैं श्योर नहीं थी कि जो भी ऑडियंस हैं उन्हों उनका उन पर मेरे भाषण का क्या प्रभाव पड़ा या मेरी स्पीच उनको समझ में आई और उन्होंने अपने आप को कितना परिवर्तित किया स्पीच के द्वारा। After my talk was over, जब मेरा भाषण ख़त्म हो गया, I met many young girls and boys. उस समय मैं युवा लड़के लड़कियों से मिला जिन्होंने भी मेरी बातें सुनी थी। I was an influent company, मैं एक समृद्ध कंपनी का हिस्सा था या थी। The employees were well off and well dressed, और जो उसके एम्प्लॉयज़ थे, एम्प्लॉयज़ का अर्थ होता है कर्मचारी ना, जो कर्मचारी वहाँ पर काम करते हैं, वह अच्छे वेल ड्रेस्ड थे, उन्होंने अच्छे कपड़े पहने थे, दिखने में ऐसा लग रहा था कि जैसे अच्छे रिच पीपल होंगे। They were all very emotional after the lecture, और जब उन्होंने मेरे लेक्चर को सुना तो वो सभी काफ़ी भावुक हो गए थे।
उन्होंने कहा मैडम, मीन्स मैडम मतलब जिन्होंने लेक्चर दिया, मतलब जो लेखक हैं, लेखिका है, वो क्या है, फीमेल है। Madam we buy so many clothes every month. Shrimati ji या मैडम, हम प्रतिवर्ष कपड़े खरीदते हैं। Can we donate our old clothes to those people who are affected in by earthquake. क्या हम हमारे उन कपड़ों को दान में दे सकते हैं ऐसे व्यक्तियों को जो भूकंप से पीड़ित हैं। आगे बढ़ते हैं। Can you coordinate and send them. क्या आप हमारे साथ कोऑर्डिनेट करके हम उनको भेज सकते हैं आपके पास या उन तक पहुंचा सकते हैं ज़रूरतमंद लोगों के पास। Some of them ordered other things, और उनमें से कुछ ने अन्य वस्तुओं के बारे में भी कहा, कपड़ों के अलावा कि हम अन्य वस्तुएं भी दान करना चाहते हैं। We have grown up children, हमारे बच्चे बड़े हो गए हैं। We would like to give their old toys and some vessels, हम उनके जो पुराने खिलौने हैं वह और अन्य पात्र भी देना चाहते हैं दान के रूप में। आगे बढ़ते हैं। I was very pleased at the reaction, उन सबकी बातें सुनकर मैं काफ़ी प्रसन्न हुई। It reminded me on the incident in Ramayana where during the construction of the bridge between India and Sri Lanka. उस समय मुझे रामायण की एक बात याद आती है जब वह समुद्र पर पुल बना रहे थे, है ना, भारत और श्रीलंका के बीच में, माफ़ कीजिएगा लंका के बीच में। Every squirrels help Shri Ram by bringing handful of sand. Squirrel मतलब गिलहरी। उस समय प्रत्येक गिलहरी ने भी उनकी मदद की थी। कैसे मदद की थी? हैंडफुल सैंड, सैंड का अर्थ होता है रेत, मतलब उनके हाथ में जितनी भी रेत आ सके वो रेत उन्होंने वहाँ पर रेत ले ला ला कर उन्होंने पुल बनवाने में मदद की थी। किसकी मदद की थी? श्री राम की। आगे बढ़ते हैं। Please send your bags to my office. अब मैंने उनको कहा कि कृपया जो भी चीज़ आप दान करना चाहते हैं आपके बैग्स जो है मेरे ऑफिस में भेज दीजिएगा। I will see that they reach the right person. मैं उनको देखूंगी और सही व्यक्ति तक उनको पहुंचाने का प्रयास करूंगी। विद इन ए वीक, मतलब एक सप्ताह के अंदर, my office was flooded with hundreds of bags. एक सप्ताह के अंदर मेरे ऑफिस में सैकड़ों बैग, बैग या झोलों की बाढ़ आ गई, मतलब बहुत सारे इकट्ठे हो गए। I was proud that my lecture had proven so effective. और मुझे इस बात पर काफ़ी गर्व हुआ कि मैंने जो लेक्चर दिया था, भाषण दिया था, उससे कभी लोग, काफ़ी लोग जो हैं वह प्रभावित हुए। वन संडे, एक दिन रविवार के दिन, एक दिन रविवार को, अलॉन्ग विथ माई असिस्टेंट्स, मैं मेरे असिस्टेंट के साथ आई ओपन द बैग, मैंने उन झोलों को खोला। What we saw left us amazed and shocked. उन झोलों को खोलकर जब देखा तो हम आश्चर्यचकित रह गए, भौचक्के रह गए। The bags were brimming over with all kinds of junks. उसमें जो भी चीज़ें थी वह सब मीनिंगलेस थी, प्राइस मतलब, आ, किसी काम की नहीं थी। पाइल्स मतलब ढेर लगना, piles of high heeled slippers, जैसे High heeled slipper, high heel समझते हैं ऊँची एड़ी की चप्पल, है ना। Some of them without the pair, और उनमें से भी जैसे जूते चप्पल होते हैं तो वो पेयर होता है उनका, हमारे दो पेयर हैं तो दोनों पेयरों के अलग अलग जूते चप्पल होते हैं। तो जैसे हाई हील्ड स्लीपर थी, some of them without pair मतलब एक थी और एक नहीं थी। टॉर्न अंडरगारमेंट्स, फटे हुए अंडरगारमेंट्स, हमारे बनियान समझते हैं ना, अंडरगारमेंट जैसे हम अंदर बनियान पहनते हैं तो वो भी कैसी थी, फटी हुई थी। अनवाश्ड शर्ट्स, बिना धुली शर्ट्स थी। ट्रांसपेरेंट, है ना, ट्रांसपेरेंट मतलब फटी हुई। चीप साड़ीज, घटिया किस्म की साड़ियाँ। टॉयज, खिलौने। Which had neither shape और नॉर कलर, ना तो वो कलर में थे और ना ही शेप में थे। अनयूजेबल बेडशीट मतलब बिना काम के बेडशीट थे। बेडशीट मतलब जो बिस्तर पर हम बिछाते हैं उनको। एल्यूमिनियम वेसल्स, एल्यूमिनियम के पात्र थे जैसे कप, कटोरी। Broken caskets were soon heaped in front of us like a mountain. इस प्रकार की चीज़ें हमारे सामने, इन चीज़ों का ढेर लगा हुआ था। हीप्ड का अर्थ होता है ढेर लगा हुआ होना। There were only a few good shirts, उनमें से सिर्फ कुछ ही अच्छी शर्ट्स थी, साड़ीज़ थी और थोड़ा बहुत मटेरियल था। ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आप यहाँ पर निशान लगा लेना। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको पूरा कंप्लीट करेंगे। तब तक आप अच्छे से तैयारी करें। किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी रहे तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लास पास इन वीडियोस को शेयर करें ताकि वह भी इसका फ़ायदा ले सकें और अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है दोस्तों, जल्द ही हम हम आपके लिए मॉडल क्वेश्चन पेपर, है ना, और आपकी तैयारी उपयोगी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए लेकर आएंगे। और डेली हम वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं, तो चैनल को subscribe करें, साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास वीडियोस को शेयर करें। Thank you very much for watching.